Hello students, welcome to our channel Learning Notebook. आज इस वीडियो में हम class1 English Grammar का टॉपिक is am are समझेंगे। इस चैप्टर में हम समझेंगे कि कैसे is am are को यूज करें। और स्टूडेंट्स, मैं इसके साथ आपको एक एक्सरसाइज भी करवाऊंगी जिससे आपको ये कंसेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं। Let's start with how to use is. तो स्टूडेंट्स, is am are इन सभी का बहुत रोल होता है किसी भी सेंटेंस को फ्रेम करने के लिए, तो इनका यूज आना बहुत जरूरी है। सबसे पहले देखते हैं कि इज कहाँ यूज होता है। इज यूज होता है he, she, it, this, that या कोई और सिंगुलर नाउन के साथ। सिंगुलर नाउन यानी जैसे किसी का नाम गिवन है या द बॉय, द गर्ल, कोई एनिमल लिखा हुआ है, या ऐसे कोई भी एक नाउन जो है अगर वो गिवन है तो उसके साथ भी इज लगता है। आइए ये बात मैं आपको एग्जाम्पल से समझाती हूँ। ही इज प्लेइंग। अब इधर हमें ही गिवन है, ही के साथ इज लगाएंगे, ही इज प्लेइंग। इसी तरह से she is reading, she given है, शी के साथ लगेगा is. It, it is a school, it के साथ भी इज लगेगा। In the same way we will say this is a pencil, this के साथ क्या लगाया हमने? Is. That is a lion, that के साथ भी इज लगाया। ठीक है, ये सब एक चीज की बात कर रहे हैं, एक ही पर्सन की, एक ही चीज की। इसी तरह से अब सिंगुलर नाउन्स के बारे में एग्जांपल्स देती हूँ। मायरा इज डांसिंग। अब मायरा क्या है? एक गर्ल का नाम है, ठीक है, तो वो सिंगुलर है, इसलिए उसके साथ लगा is. The bird is flying, सिर्फ एक बर्ड के बारे में बात हो रही है, इसलिए उसके साथ लगा is. Mumbai is a big city, Mumbai क्या है? एक सिटी है, एक ही सिटी के बारे में बात हो रही है, इसलिए लगा इज। तो स्टूडेंट्स, इज हम हमेशा सिंगुलर सब्जेक्ट्स के साथ लगाएंगे, ठीक है, और सिंगुलर सब्जेक्ट्स में यही सब होते हैं, he, she, it, this, that या कोई सिंगुलर नाउन। अब हम सीखेंगे कि एम का यूज कहाँ होता है।
एम का यूज़ तो बहुत ही सिंपल है। ये हमेशा आई के साथ लगता है। अगर हमें सब्जेक्ट I गिवन है तो हम उसके साथ लगाएँगे am. For example I am a good girl ठीक है? आई के साथ am I am playing I am very happy today I am reading I am cooking I am washing तो देखिए जहाँ जहाँ आई है, हर जगह हम एम लगाएँगे। तो एम तो बहुत इजी होता है यूज़ करना, जब भी आप अपने बारे में बात करेंगे I am I am ठीक है? नेक्स्ट है आर आर कहाँ यूज़ होता है? आर यूज़ होता है जब भी हम प्लूरल सब्जेक्ट्स की बात कर रहे हैं। उसमें क्या क्या वर्ड्स होते हैं? जैसे कि you we they these those या फिर प्लूरल नाउन्स ये सभी रिप्रेजेंट करते हैं एक से ज़्यादा लोगों को। ठीक है? वो अब नाउन्स में भी ऐसे ही होता है, हो सकता है कि भाई दो लोगों के नाम गिवन हो या बॉयज़ गर्ल्स या एनिमल्स ऐसे करके प्लूरल होना चाहिए। जब हम इनके साथ यूज़ करते हैं are let's see some examples you are my friend तो यू के साथ हम यूज़ करेंगे आर ठीक है? वी आर वॉकिंग वी के साथ भी are they are dancing they के साथ क्या लगाया हमने? आर दीज आर ऑरेंजेस ठीक है? दीज के साथ भी आर लगाएँगे। Those are roses those के साथ भी आर लगाएँगे। ये सब वर्ड्स के साथ तो लगाएँगे हमेशा आर. अब प्लूरल नाउन्स के एग्जांपल्स देती हूँ। Tina and Myra are good friends अब यहाँ पे दो गर्ल्स के नाम गिवन है, इसलिए हमने क्या लगाया? Are. Lion and tiger are wild animals दो एनिमल्स के बारे में बात करी गई है तो इसलिए लगाया आर. ठीक है स्टूडेंट्स तो आर हमेशा लगता है प्लूरल सब्जेक्ट्स में। इसी तरह से अगर गिवन है चिल्ड्रन चिल्ड्रन भी प्लूरल होता है तो उसके साथ भी हम आर लगाएँगे चिल्ड्रन आर प्लेइंग. तो ये हमने देखा कि कहाँ कहाँ हम is am are को यूज़ करते हैं। अब इससे related let's do a practice exercise.
Fill in the blanks with is, am and are. So let's see first sentence. Hello, I dash Sachin. वो कह रहा है हेलो मैं सचिन हूं। तो आई के साथ अभी मैंने आपको बताया हम लगाएंगे am. Hello, I am Sachin. Next sentence, I dash good at English grammar. I के साथ क्या लगाएंगे? Am. I am good at English grammar. Let's see the next sentence. He dash a doctor. अब देखिए इधर ही, ही यानी सिंगुलर, एक ही पर्सन की बात हो रही है, तो हम ही के साथ लगाएंगे is. He is a doctor, वो एक डॉक्टर है। Next sentence, he dash a physician. Again he के साथ हम इज लगाएंगे क्योंकि वो सिंगुलर है, तो ही इज अ फिजिशियन, वो एक फिजिशियन है। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं, शी डैश अ टीचर। यहां पे भी जो शी है, शी रेफर कर रही है एक ही पर्सन को, तो इसके साथ भी हम लगाएंगे is. She is a teacher, वो एक टीचर है। She dash our class teacher, she के साथ हम लगाएंगे इज, यानी she is our class teacher, वो हमारी क्लास टीचर है। नेक्स्ट देखते हैं, my new dress dash pretty. अब देखिए यहाँ पे बात हो रही है न्यू ड्रेस की, एक ही ड्रेस है यानी वो सिंगुलर है, तो सिंगुलर के साथ हम यूज करते हैं is. My new dress is pretty. I dash very happy, I के साथ हम लगाएंगे am. I am very happy, मैं बहुत खुश हूं। I dash a champion, I के साथ यूज करेंगे हम एम, मैं एक चैंपियन हूं। My parents dash proud of my victory. अब देखिए इधर पेरेंट्स, पेरेंट्स यानी जो हमारे माता पिता होते हैं, तो ये प्लूरल हैं, तो इनके साथ हम यूज करेंगे are. My parents are proud of my victory, मेरे पेरेंट्स को बहुत गर्व है मेरी जीत पर। Let's see the next one, you dash late today. अब देखिए मैंने आपको बताया है कि यू के साथ हमेशा यूज होता है are. You are late today, तुम आज लेट हो। It dash not good to be late, it के साथ क्या लगाएंगे? इट सिंगुलर है, is. It is not good to be late.
Your shoes dash dirty. Shoes यानी प्लूरल, तो ये क्या यूज होएगा इधर? Are. Your shoes are dirty, तुम्हारे जूते गंदे हैं। You dash a careless boy. You के साथ हम यूज करेंगे are. You are a careless boy, तुम एक केयरलेस बॉय हो। Tanu dash a great artist. अब तनु क्या है? एक पर्सन का नाम है, सिंगुलर पर्सन की बात हो रही है, इसलिए हम यूज करेंगे is. Tanu is a great artist. His paintings dash beautiful. अब इधर किसकी बात हो रही है? तनु के पेंटिंग्स की बात हो रही है, पेंटिंग्स यानी प्लूरल, तो इसलिए हम यूज करेंगे are. His paintings are beautiful. These dash Riya's toys. अब देखिए दीज आ गया, यानी एक से ज्यादा की बात हो रही है, ठीक है, तो यहाँ क्या आएगा? Are. These are Riya's toys. Riya dash fond of her toys. Riya एक गर्ल है, एक गर्ल की बात हो रही है सिंगुलर, तो इसलिए हम यूज करेंगे is. Riya is fond of her toys.